नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
गृह मंत्री अमित शाह से आज मिलेगा झारखंड का प्रतिनिधिमंडल। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के नेतृत्व में सर्वदलीय प्रतिनिधिमंडल जातीय आधार पर जनगणना को लेकर अनुरोध करने के लिए अब केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह से रविवार 26 सितंबर को नई दिल्ली में मिलेगा। प्रतिनिधिमंडल गृह मंत्री के आवास पर संध्या चार बजे मुलाकात करेगा। आपको बता दें कि पहले 25 सितंबर को ही प्रतिनिधिमंडल को गृह मंत्री से मुलाकात करनी थी। बता दें, जातीय जनगणना व जनगणना में सरना धर्म कोड पर बातचीत के लिए केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह से राज्य सरकार का प्रतिनिधिमंडल 26 सितंबर को शाम चार बजे मुलाकात करेगा। सहायक पुलिस का आंदोलन शुरू। गुमला जिला के सभी 250 सहायक पुलिस अपना स्थायीकरण करने, मानदेय बढ़ाने, भत्ता देने सहित अन्य मांगों को लेकर आंदोलन तेज कर दिया है। बता दें, शुक्रवार को भी सभी सहायक पुलिस काला बिला लगाकर ड्यूटी की। वहीं सहायक पुलिस के जवानों ने कहा कि 25 व 26 सितंबर को हम सभी 250 सहायक पुलिस सामूहिक अवकाश पर रहेंगे। इसके बाद 27 सितंबर को राजभवन, मुख्यमंत्री आवास, राज्यपाल आवास के सामने शांतिपूर्ण धरना दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि जब तक हमारी मांगें पूरी नहीं हो जाती आंदोलन जारी रहेगा। बता दें, गुमला जिले के अलावा झारखंड राज्य के नक्सल प्रभावित अन्य ग्यारह जिले के भी सहायक पुलिस आंदोलन में हैं। हुनरबाज पुरस्कार से नवाजे गए झारखंड के नौ दिव्यांग। झारखंड के नौ दिव्यांग युवाओं को ग्रामीण विकास मंत्रालय के हुनरबाज पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। बता दें, आज़ादी के अमृत महोत्सव के उपलक्ष्य में मंत्रालय ने दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल योजना पुरस्कार सम्मान का आयोजन किया था। मौके पर देश के बारह राज्यों से चुनिंदा छियासठ युवाओं को भी पुरस्कृत किया गया है। बता दें, ग्रामीण विकास मंत्रालय के सचिव एन एन सिन्हा ने चयनित युवाओं को ऑनलाइन सम्मानित किया। अनलॉक झारखंड में भी है कई चीज़ों पर प्रतिबंध। कोरोना संक्रमण का ग्राफ गिरने के साथ साथ झारखंड में लॉकडाउन में लगातार छूट दी गई है। वर्तमान में स्थिति यह है कि राज्य में कोरोना के केस बहुत कम है। दूसरी ओर झारखंड लगभग अनलॉक हो गया है, लेकिन इसके बावजूद अभी भी राज्य में साप्ताहिक लॉकडाउन लागू है, जो शनिवार की रात ग्यारह बजे से सोमवार की सुबह छः बजे तक प्रभावी है। बता दें, सरकार द्वारा राज्य की आम जनता को कई रियायतें देने के बावजूद साप्ताहिक लॉकडाउन में कई चीज़ों पर प्रतिबंध है। इसके तहत रविवार को खाने पीने के प्रतिष्ठान, फल, सब्जी और राशन दुकान को छोड़कर शेष सभी गतिविधियां पहले की तरह बंद रहेंगी।
बिना हेलमेट बच्चे दौड़ाएंगे बाइक तो मां बाप को लगानी होगी हाजिरी। अगर आपके बच्चे बिना हेलमेट और लाइसेंस की सड़कों पर बाइक दौड़ा रहे हैं, आपने उन्हें लाड प्यार में बाइक थमा रखी है तो सावधान हो जाए। बता दें, हजारीबाग पुलिस अब ऐसे बच्चे के अभिभावकों की काउंसलिंग करने का अभियान चलाने जा रही है। मतलब साफ है कि अगर बच्चे बिना लाइसेंस व हेलमेट पकड़े जाएंगे तो उन्हें माता पिता को पुलिस की टीम के समक्ष हाजिरी लगानी पड़ेगी। पुलिस के सवालों का जवाब देना होगा। काउंसलिंग के दौरान उन्हें सड़क दुर्घटनाओं के आंकड़ों से भी रूबरू कराया जाएगा। बिना मास्क के निकलने पर होगी सख्ती। रांची जिले में बिना मास्क के निकलने वालों के साथ सख्ती की जाएगी। बता दें, कोरोना से बचाव और त्यौहार के लिए जरूरी गाइडलाइन का पालन नहीं करने वालों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। जिला प्रशासन ने इसकी तैयारी कर ली है और नियमों का पालन कराने के लिए टीम बनाई जाएगी। शहरों को विभिन्न क्षेत्रों में बांटकर दंडाधिकारियों की टीम बनाई जाएगी। इसमें संबंधित थानों की पुलिस भी रहेगी और नियमित जांच अभियान चलाया जाएगा। बता दें, जांच के दौरान टीम शहर के विभिन्न इलाकों में जाकर दुकानों में जांच करेगी। दुकानों में बिना मास्क के ग्राहक और कर्मचारियों के पाए जाने पर सख्ती की जाएगी। किसान विरोधी नीति के विरोध में 27 को भारत बंद। किसान संघर्ष मोर्चा की ओर से केंद्र सरकार की किसान विरोधी नीतियों को निरस्त कराने को लेकर 27 सितंबर को आहूत भारत बंद को सफल बनाया जाएगा। इसके लिए रविवार से शहर के विभिन्न इलाके में प्रचार वाहन के जरिए आमजन से बंद को सफल बनाने का आह्वान किया जाएगा। बता दें, रविवार को शाम छह बजे मेन रोड के सैनिक बाजार परिसर से अल्बर्ट एका चौक तक मशाल जुलूस भी निकाला जाएगा। भाजपा के शासन की योजनाओं की हो जांच, कांग्रेस। झारखंड प्रदेश कांग्रेस कमेटी के प्रवक्ता आभा सिंह ने कहा है कि भाजपा ने अपने शासनकाल के दौरान मनरेगा योजना के तहत 1800 करोड़ के इक्यावन हजार कुएं कागज पर बनाकर सभी पैसों की बंदरबाट कर ली है, जो राज्य की जनता की गाढ़ी कमाई थी। कांग्रेस पार्टी जनता की उम्मीदों को टूटने नहीं देगी और भाजपा के शासनकाल के दौरान विभिन्न योजनाओं में किए गए कार्यों की जांच की मांग करेगी। उन्होंने कहा कि राज्य में स्वीकृत छप्पन हजार एक सौ इक्यानवे सिंचाई कुआओं में से अब तक इक्यावन हजार तीन सौ सैंतालीस कुआओं का धरातल पर नहीं उतरना राज्य की जनता के लिए एक दुखद घटना है। अनुबंध कर्मियों ने कॉलेजों में कामकाज ठप रखा। नियमितीकरण की मांग को लेकर रांची विश्वविद्यालय के अंगीभूत कॉलेजों के अनुबंध शिक्षकेतर कर्मी शनिवार को हड़ताल पर रहे। Marwari college, Ranchi women's college, SS memorial college, Doranda college आदि में कार्यरत अनुबंध कर्मियों ने कोई काम नहीं किया। वहीं मारवाड़ी कॉलेज परिसर में मारवाड़ी कॉलेज अनुबंध शिक्षकेतर कर्मचारी संघ के तहत कॉलेज के सभी सत्तर अनुबंध कर्मियों ने सेवा नियमितीकरण की मांग को लेकर विरोध प्रदर्शन भी किया।
झारखंड में पंद्रह नए केस मिले हैं, जो रांची से नौ, पूर्वी सिंहभूम से एक, हजारीबाग से एक, खूंटी से एक, जामताड़ा से तीन मिले हैं। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या बयासी है। भारत में अट्ठाईस हज़ार एक सौ तैंतालीस नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या दो लाख छियानवे हज़ार पाँच सौ है। तीस लाख का लक्ष्य जल्द पूरा करेगा ग्रामीण विकास विभाग। संक्रमण के कालखंड में ग्रामीणों के सशक्तिकरण के लिए किया जा रहा प्रयास रंग ला रहा है। बता दें, एक ओर हड़िया दारू निर्माण और बिक्री कार्य में संलग्न तेरह हजार से अधिक महिलाओं को विगत एक वर्ष में आजीविका का नया और सम्मानजनक आधार फूलो झारनो आशीर्वाद अभियान बना। दूसरी ओर अब सरकार की विभिन्न बीमा योजनाओं से ग्रामीण आच्छादित हो रहे हैं। बता दें, मुख्यमंत्री ने ऐसी ही योजनाओं से 25 लाख लाभुकों का बीमा सुनिश्चित किया है, वह भी महज एक माह में। इसके बाद सरकार अब 30 लाख लोगों को बीमा योजनाओं से जोड़ने की ओर कदम बढ़ा चुकी है। कोरोना काल में ऐसी योजनाओं का महत्व और भी बढ़ जाता है। झारखंड के बीमा कराए अभियान के मॉडल से प्रभावित होकर केंद्र सरकार ने भी पीएलएफआई एरिया कमांडर समेत छह उग्रवादी गिरफ्तार। उग्रवादी संगठन पीएलएफआई का एरिया कमांडर हरि सिंह सांडी पूर्ति उर्फ मोदी समेत छह उग्रवादी को गिरफ्तार किया गया है। उसकी गिरफ्तारी टेबो थाना क्षेत्र अंतर्गत बोबोगा जंगल से हुई है। उसके पास से भारी मात्रा में हथियार और जिंदा कारतूस बरामद हुआ है। बता दें, एरिया कमांडर के खिलाफ पश्चिमी सिंहभूम जिला के विभिन्न थानों में 28 और खूंटी जिला के विभिन्न थानों में तीन मामले दर्ज हैं। इस संबंध में शनिवार को एसपी अजय लिंडा ने बताया कि गिरफ्तारी होने वाले एरिया कमांडर के अलावा ददुआ पूर्ति, डॉन बास्को, सांडी पूर्ति, बिरसा टांडी पूर्ति, जॉनी बोदरा और सुशील हुनी पूर्त हैं। मुख्यमंत्री तीन दिन के दौरे पर दिल्ली रवाना। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन शनिवार को विशेष विमान से दिल्ली रवाना हो गए हैं। उनकी अगुवाई में 26 सितंबर को विभिन्न दलों के नेताओं का प्रतिनिधिमंडल केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह से मिलेगा। प्रतिनिधिमंडल शाम चार बजे गृह मंत्री से मिलकर उन्हें जातीय जनगणना व जनगणना में सरना धर्म कोड को शामिल करने की मांग से संबंधित ज्ञापन भी सौंपेगा। साथ ही मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन राज्य में नक्सल प्रभावित जिलों को घटाने के मामले पर भी अपनी आपत्ति दर्ज कराएंगे। एकलव्य विद्यालय के निर्माण के विरोध में आदिवासी संगठनों का चक्का जाम। सीलागाई में वीर बुद्धू भगत के स्मारक स्थल की जमीन पर एकलव्य आवासीय विद्यालय के निर्माण के विरोध में शनिवार को बीजूपाड़ा चौक के निकट विभिन्न आदिवासी संगठनों ने चक्का जाम किया। बता दें, एनएच पचहत्तर रांची डाल्टनगंज मार्ग पर दिन के करीब 12 बजे से इस चक्का जाम के कारण सड़क के दोनों ओर वाहनों की लंबी कतार लग रही थी। वहीं रात्रि साढ़े नौ बजे तक धरना जारी था।
कड़िया मुंडा का कुशल क्षेम जानने के लिए शनिवार को पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास उनके पैतृक गांव अनिगड़ा के चंडाडीह पहुंचे। उनके साथ हटिया के विधायक नवीन जायसवाल भी थे। बता दें, कड़िया मुंडा के आवास पर लगभग आधे घंटे तक दोनों नेताओं ने बातचीत की। उम्र के छियासी वर्ष में प्रवेश कर चुके कड़िया मुंडा को पूरी तरह से स्वस्थ देखकर दोनों नेताओं ने कामना करते हुए विश्वास जताया कि वे उम्र का शतक लगाकर एक और कीर्तिमान स्थापित करेंगे। बार काउंसिल ने अदालतों की सुरक्षा बढ़ाने को कहा। झारखंड राज्य बार काउंसिल ने राज्य की सभी अदालतों की सुरक्षा बढ़ाने की मांग की है। इसके लिए काउंसिल ने राज्य के डीडीपी और मुख्य सचिव को पत्र लिखा है। पत्र में दिल्ली के रोहिणी कोर्ट की घटना पर चिंता जताते हुए झारखंड की अदालतों की सुरक्षा सख्त करने को कहा है। बार काउंसिल के उपाध्यक्ष राजेश कुमार शुक्ला ने पत्र लिखा है। पत्र में कहा गया है कि झारखंड में भी ऐसी घटनाएं कोर्ट प्रांगण में हो चुकी है। उसके बाद सभी न्यायालयों में उच्च न्यायालय के निर्देश पर सुरक्षा भी बढ़ाई गई, लेकिन जिस प्रकार की घटनाएं फिल्मी तर्ज पर अब न्यायालयों में भी होने लगी है, उससे सतर्क रहने की जरूरत है। मुख्यमंत्री ने दिल्ली में बन रहे झारखंड भवन का जायजा लिया। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने शनिवार को नई दिल्ली में निर्माणाधीन झारखंड भवन का निरीक्षण किया। मुख्यमंत्री अभी दिल्ली दौरे पर है। वह वहां गृह मंत्री अमित शाह की अध्यक्षता में होने वाली मुख्यमंत्रियों की बैठक में भाग लेंगे। बता दें, अपने प्रवास के दौरान उन्होंने गोल मार्केट नई दिल्ली में बन रहे नए झारखंड भवन का निरीक्षण किया। उन्होंने वहां उपस्थित अधिकारियों को इस संदर्भ में उचित दिशा निर्देश भी दिए। स्थानीय और नियोजन नीति की घोषणा नहीं होने पर पंद्रह से आंदोलन। झारखंड में स्थानीय एवं नियोजन नीति पर सरकार निर्णय नहीं लेगी तो पंद्रह नवंबर से आंदोलन होगा। इसी मसले को लेकर छह नवंबर को राज्य के विभिन्न दलों के अध्यक्ष, विधायक एवं सामाजिक संगठन के बीच परिसंवाद का आयोजन किया जाएगा। बता दें, परिसंवाद में प्रतिनिधियों से उनके दल की नीति स्पष्ट करने की मांग की जाएगी, जिसके बाद विस्तारित कोर कमेटी की बैठक होगी। आदिवासी मूलवासी सामाजिक संगठन एवं युवा संगठन की शनिवार को कचहरी रोड में बिहार क्लब में हुई संयुक्त प्रतिनिधि सभा में यह निर्णय लिया गया। पीएलएफआई सुप्रीमो ने जीतराम मुंडा की हत्या से किया इनकार। पीएलएफआई सुप्रीमो दिनेश गोप ने रांची के ओरमांझी थाना क्षेत्र में भाजपा अनुसूचित जनजाति जिला मोर्चा अध्यक्ष जीतराम मुंडा की हत्या से इनकार किया है। इस संबंध में दिनेश गोप ने शनिवार को प्रेस विज्ञप्ति जारी कर कहा है कि पीएलएफआई संगठन का इस हत्या से कोई संबंध नहीं है। पत्र में जीतराम मुंडा का हत्या का खंडन करते हुए कहा गया है कि संगठन से जीतराम मुंडा का किसी तरह का कोई दोस्त या दुश्मन नहीं था। संगठन का इस हत्या से कोई संबंध नहीं है और संगठन का मनोज मुंडा से भी कोई परिचय और किसी तरह का कोई दोस्त नहीं है।
रांची में शनिवार को कई दिनों के बाद लोगों को बारिश से राहत मिली। बता दें दिन भर धूप खिली रही। वहीं म्यांमार में बने चक्रवात का असर शनिवार की शाम से राज्य में दिखने को मिला है। बता दें बंगाल की खाड़ी से होते हुए उड़ीसा के तटीय क्षेत्र से टकरा सकता है। इसके कारण राज्य के उत्तरी और मध्य भाग में कहीं कहीं हल्के से मध्य दर्ज की बारिश हो सकती है। सरायकेला और चाईबासा को छोड़कर शेष जिलों के लिए मौसम केंद्र ने येलो अलर्ट जारी किया है। इस चक्रवात का असर राज्य में 26 से 27 और 28 सितंबर तक देखने को मिलेगा। इस दौरान राज्य में मेघ गर्जन और वज्रपात की प्रबल संभावना है। धन्यवाद।